इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेस करें, हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मित्रों, दीख बुजए, देश की आवाज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आज मैं चाइना और चाइनीज सामान, इस मुद्धे पे कुछ आप से बात करना चाहती हूँ, एक लंबे अर्से से हम लोग चाइना का सामान इस्तमाल कर रहे हैं, और आप सब जानते हैं, कि उनके सामान में फिनिशिंग कितनी अच्छी होती है, और उनका रेट कितना कम होता है, और अपनी इन दो खूबियों के कारण, वो हमारे जीवन में ऐसे रच बस गए हैं, कि अब हम लोग ये सोचते भी नहीं हैं, कि हम चाइनीज सामान इस्तमाल कर रहे हैं, पर एक कि चाइना हमें माल बेचता है, हमसे प्राफिट कमाता है और उस पैसे का इस्तमाल हमारे ही खिलाफ करता है, इन दो अब तो अगर हम कुछ भी अभी करते हैं तो वो अपने सब व्यापारी भाई तकलीफ में चले जाएंगे तो यह सोचना पड़ेगा दूसरा यह है कि एक टेंपरीरी बात है आज हमारे पास मालों दस लाग का माल है बिख जाएगा आगे आगे क्या तो आगे के लिए हमें कोई एक सटीक प्रामानिक एक अच्छी जो है वो योजना बनानी चाहिए मित्रों ऐसी कोई भी मुसीबत नहीं है या ऐसी कोई भी समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं हो चाइना और चाइनी समान का समाधान है हमारे पास क्योंकि हमारे यहां के जो लोग हैं वो अदम में साहसी अदम मुस्साही पराक्रम से भरे हुए लवरेज और कुछ भी कर गुजरने के लिए हमेशा तयार ये जो निराशाय वाले लोग हैं तो इनकी संक्या नगन्ने हैं गिंती में हैं लेकिन उन्हें एक सही वातावरण चाहिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए उनकी जो यानि इसका जो सही इसका जो उपाय है वो है कि हमारे देश की जो इंडस्ट्रीज हैं वो इतनी मजबूत हो हमारा प्रोडेक्ट इतना अच्छा हो फिनिशिंग अच्छी हो कॉस्टिंग वाइस उसके रेट कम हो कि लोग उ अबने देश की बनी हुई चीज अधसी जाधा आगे गी होगी तो देश भक्त है दर्म है ने में 12 और जिसका यही है कि कि अज dalam के शंब से पहली चीज अभी जो है वो दो यह बहुत पीम सी अलना चैये शोला हुआ ऊगी थोड़ी सी है तो आपको लोड़िट कर दिया उन्होंने दोस्तों गौर्मेंट को चाहिए कि वो जैसे उन्होंने गुजरात में इस्पेशल एकनोमिक जॉन एक अड़ से पहले बनाये थे और वो काफी सफल भी रहे थे फिर से इंडस्ट्रियल पॉलिसी को पॉलिश करने की जरूरत है उसमें आज के संदर्व में कुछ नई बाते हैं बेसिक बाते हैं और बेहद जरूरी बाते हैं जोडने की जरूरत है जिन में से सबसे पहले है कि लेबर लॉज ऐसे हो कि चलती हुई इंडस्ट्री में लॉक डाउन ना हो हरताले ना हो बिला बज़े का जिसको कहते हैं यूपी की भाशा में कि उधम ना हो बिला बज़े का वहां पे संकट ना है उनके जो इशूज हो उन्हें एमिकेबली सेटिल किया जाए चाहिए इस सकते हैं जो इंडिविजल इशूज को भी देखें और बड़े मैटर्स को भी देखें लेकिन किसी भी हालत में फैक्ट्री के अंदर लॉक डाउन नहीं होगा हरताल नहीं होगी काम चलता हुआ बंद नहीं होगा जो एसाइनमेंट्स ले रखे हैं जिनकी टाइमली कैसे हम चाइना के समान का अल्टरनेटिव जोड़ सकते हैं या हमें क्या करना चाहिए तो उन सबकी एक स्वर में एक ही राय थी कि हमारे टेक्स प्रॉपरली बनाए जाए जिससे कि हमें चोरी नहीं करनी पड़े हमको टेंशन नहीं हो आप चाहें तो हमारे खर्चे पर ट लगा रहे हैं आप इन्हें छोटा कर सकते हैं हम जितना खर्च करें उस पर टेक्स ले लिए अब आपने चाहिए बेशक आप रिटरन करने हो पर आप में मैंपावर तो इसमें इन्वाल्व है पहले हम जमा करेंगे फिर आप उसे बापिस करोगे कुछ चूट जाएंगे क जिसमें जो हमारे देश के लोग अधिकतर लोग कम पढ़े लिखें सारे नी कॉलिफाइड ने सारे नी डॉक्टर से सारे नी सीए से चाने प्रोफेसर से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको घर की आर्थिक इस्तितिके कारण बचपन से काम करना पड़ता है नहीं ज्यादा अभी ग्यान नहीं होता है लेकिन दुनियादारी का ग्यान काम का ग्यान और समझ भूज उनकी काफी होती है सारी जगे आपने कि सब काम इंटरनेट से होगा अभी आप सर्वेस करा लिजिए एक हजार आत्मिया आपको यह कहेगा बैंक में जाने पर किसाब नेट नहीं चल इतनी जल्दी कहा थी पैरलल भी तो सैट अप रखते कि कुछ काम हाथ से भी होता जो पहले अंगूठा लगता तब लगा रहे हो ना अगूठा हर जगे तो क्या एकदम हर्ची राइट आफ करने की जड़ोती तो गौर्मेंट समझती है कि हम सरकार है हम सक्ता है हम सक्स्ति इस तरह की जो आपकी कारिश है लिए उसके लिए शायद नहीं और हरे को एक वक्त मिलता है उस वक्त का वो कितना अच्छा उपियोग कर सकता है कितने सालों तक वर्षों तक सदियों तक वो लोगों के दिलों में राज कर सकता है उसका भी मौका होता है इतिहास पे वो कौ तो आज जो जरूरत है मैं समझती हूँ अपने तौर पर मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ मैं कॉमर्स की स्टुडेंट नहीं हूँ मैं बिजनेस वाली नहीं हूँ लेकिन मुझे जो सामानने ग्यान है उसके आधार पर मैं यह समझती हूँ कि सारे टॉप जो उद्योग के ले उनकी समझ का फ्री में उपयोग करें उनकी सलाहों का और जो वो चाहते हैं कहीं पर आके एक मत होकर के कोई समादान परमन निकाला जाए और अपने हां की इंडस्ट्री को मजबूत किया जाए जब हम होंगे मजबूत तो बागी सब अपने आपी तो इसका एक मात रु नहीं के लिए हैं पने आखी बरती लोगों की दिलों में जो संसनाहत्ट भी गवरहाइं को माई देखने वाला है कोई देख रहा है लोग किस तरह से तडफ रहे हैं आपने आज के अपने कल के लिए अपने बच्चों के लिए अपने बंड़ … के लिए अपने भविश्च के लिए जितने भी बुड़े लोग है सीनर सिटी जैने वो चिला रहे हैं किसा मेरा मुझे इतना रुपया मिलता है था हमारे सेविंग्स पर इतना मिल यह जो बचा हुआ आठ हजार दसे आरुपय कम हो रहा है तो मैं क्या दबाई नी खाओं या मैं भीजना चाहती हूं कि महरवानी करके लोगों के दिलों की आवास उनकी जरूरत कि समझे क्योंकि कोई भी मुश्किल इतनी बड़ी नहीं होती जिसको सॉल्व ना किया जा सके अगर आप चाहते हैं कि चाइना के प्रोड़क्स का प्रॉपर सही जवाब दिया जाए तो अपने आकी चोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी इंडस्ट्री इसको पुष्ट करिए मजबूत करिए उन्हें सुविधायर दीजिए उन्हें बिजली दीजिए उन्हें जो भी जरूरी पॉलिसी हैं ऐसी उनकी बनाईए कि जिसमें वो टेंशन फ्री हो कि सिर्फ सिर् स Blair. और दोस्तों आप सब जानते हो कोई अंधेरा सूरज को निकलने से रोक सकता है कोई बी अंधेरा सूरज को निकलने से रोक नहीं सकता इसलिए लच्छे दार. बाते मत करो लच्छेदार बातों से जिन्दगी नहीं चलती हजारों उद्योग बेकार हो गए हैं लोगों के पास काम नहीं है जिन्होंने सारी जिन्दगी कलम घिसी है आप क्या भुट्टे बूनेंगे वो सड़क पर बैठ करके 60 साल में 65 साल में 70 साल में या 45-50 साल में कैसे वो अपना सब कुछ चेंज करेंगे तो लोगों की तकलीफों को समझिए आप कई जगे बहुत अच्छे हैं आपकी foreign policies अच्छी हैं आपने देश का कद बढ़ाया है आपने महिलाओं के जीवन को सुधारा है बहुत अच्छे काम की आपने उसके लिए बढ़ाई के पात रहें लेकिन इंडस्ट्री को मजबूत करिए उनकी राइल लीजिए उन्हें यह समझे कि पैसे कमाने वाले कोई वो पिस्यूं है यह मजदूरों के खिलाफ काम करते हैं नहीं एक एक सेट दो से लेके और कई सो लोगों तक रो उसके अपने बच्चों का समय उसके अपने पेरेंट्स का समय उसका कूद्क का समय उसमें से निकाल की लों की लिए लगाता है तो आज के लिए दोस्तों बस इतना मिलते हैं फिर एक नए विशय के साथ तब तक के लिए कैमरा में सुनिल गौर्टम के साथ मदूश्य वास्तप का नमस्कार इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर और बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए